चुनावी रंजिश को लेकर दो परिवार आपस में भिड़ गए। मुंहवाद से शुरू हुई शुरुआत लाठी डंडों तक पहुंच गई। इस झगड़े में गुप्ता व पाठक परिवार के छह लोग घायल हुए हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
मामला अमरपाटन थाना अंतर्गत ग्राम जरमोहरा का है, जहां पर चुनावी रंजिश को लेकर गुप्ता परिवार व पाठक परिवार के बीच विवाद हुआ और दोनों परिवारों के बीच जमकर लात घूंसे और डंडे चले, जिसमें दोनों पक्ष के छह लोग घायल हुए हैं। घटना के बाद दोनों पक्ष अमरपाटन थाने पहुंचे और एक दूसरे के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। पीड़ित प्रेमलाल गुप्ता की माने तो वो बाजार गए हुए थे। इसी दौरान परिजनों द्वारा उन्हें फोन लगाया कि ललन पाठक व अन्य लोगों द्वारा उन, उनके साथ गाली गलौज की जा रही है। जब प्रेमलाल मौके पर पहुंचे तो उन्हें ललन पाठक को समझाइश दी, जिसके बाद ललन पाठक अपने रिश्तेदारों को लेकर दोबारा प्रेमलाल के घर गए, जहां पर आनंद लाल गुप्ता, ब्रजेश गुप्ता, विकास गुप्ता व आकाश गुप्ता से ललन पाठक व उनके साथियों द्वारा मारपीट शुरू कर दी और उन्हें डंडे से हमला कर घायल कर दिया। जिसके बाद गुप्ता परिवार ललन पाठक के घर पहुंचा था, जहां पर उनके ऊपर भी लाठी डंडे से हमला कर घायल कर दिया। फिलहाल दोनों पक्षों की शिकायत पर अमरपाटन थाना पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए जांच शुरू कर दी है।
वोट वोट डार के आए कि हम घर में परे रहें अब हम नहीं जानी कौने रंजिश बसाएं और हमारे ऊपर वह है गुप्ता परिवार प्रेमलाल आनंदलाल और आनंदलाल के लड़का प्रेमलाल के लड़का विकास और प्रमोदी सब आए के हम ही तख्ते में मारब चालू कर दी। फिर बाहर से आवाज़ आई कतहूँ से घसीट हो गए गाड़ी गलौज रहे हमारे घर के को रहे नहीं भाई वाई सब अपने अपने घर का ही रहे। आ, वकील साहब अपने घर का ही तो है घसीट के मार दी। अब हम का बताई कहूँ मुक्का मारी नहीं और डंडा लाठी मारी नहीं एक ठे लाठी चलाई नहीं तो घर के भीतर ही छूट गई वह जाके अड़ गए थे बाहर जामा।
हम हमारे हम तो थे नहीं सर, हैं अमरपाट में अजय के साथ में अमरपाट में थे। तो ये लोग लड़के बच्चे थे तो इनसे मतलब कहा कि तोर बाप कहाँ है, हम वही मारा। तो ये लोग फ़ोन करीन हमें तो हम यहाँ से अजय भैया के साथ में वापस गए हैं तो उन्हीं समझौता करके वापस कर दिए हैं। जब समझौता करके जैसे गाड़ी में बैठाएं तो ऐसे पीछे से ललन पाठक और ये राजन और राजेश पाठक और अमित ये लोग मारपीट कहीं लाठी डंडा ले ले आए। एक ही बाद में फिर तरुण पाठक आए हैं तो उनका लड़का छुड़ाए नहीं और तरुण पाठक लाठी ले रहे हैं लेकिन मारे नहीं आए।
आप देख रहे हैं dakhal news.